आओ पावन प्रग्यापूराण मजे ये ते पहला एक गायत्री महमंत्र आम्भूर्भूवाहस्वाह तत्सवितुर्वारेण्यां भरगोदेवस्यदीमाहि धियोयोनाह प्रचोदयात्र नारी मात्म्य प्रक्रण आपने जये ते पहला आओ बे मिनिट ए नारी वंदना करिये नारियां देश की जाग जाये अगर युगश्वयम ही बदलता चला जायेगा शक्तियां जागरण गीत गाये अगर हर रदय ही मचलता चला जायेगा वीर संता नसे को कखाली नहीं गोद में को नसी सक्ति पाली नहीं जन नियां सक्ति को साध पाये अगर सवर्य सिश्वों में बढ़ता चला जायेगा मूर्ति पुरुशार्थ में है सदाचार की पूर्ति स्रम से सहज साध्य अधिकार की पत्निया साधगी साध पाये अगर पति श्वयम ही बदलता चला जायेगा अध्भुत नारिमात्म्य परक्रणमा बतावियों छे जागो प्यारी बहेनो जागो अब समय नहीं है सोने का सोई सक्ति को पहचानो अब गया जमाना रोने का चंड मुंड के मर्धन को तुम महाचंडी के बन जाओ महिस आशूर का वद करने को तुम महादूरगा बन आओ जागो लक्ष्मी बाई जागो, आसूरी सक्ती से टकराओ, सत्यवान को सावी त्रीबन, यम से आज चुडा लाओ, तुम जागो तो जाग उठे, सारा हिंदुस्तान, जगत गुरु फिर्षे बने, अपना देश महान, जगत गुरु फिर्षे बने, अपना देश महान, अध भुत नारी मात में प्रक्रणमा बतावियों चे। भुत नारी मात में प्रक्रणमा बतावियों चे। भुत नारी मात में प्रक्रणमा बतावियों चे। भुत नारी में प्रक्रणमा बतावियों चे। करेली बोलोनु नुक्सान पण एनेज सहन करूँ पडियों चे। स्त्रीनी दसा सुधार्वा माते पुरुशेज वधारे तत्परता राखी जुए। अने बदलामा लाबपण तेने जुधारे मडशे। संसारना बदाक्सेत्रों मा नारी पिडित अने कचडायली रहीचे। एनु मुख्यकारणे एचे के एने कामिनी, रमनी अने वेश्या बनावीने एने आकर्षल्मनु केंद्र बनावी दिदीचे। बिजी बाजु एने पड़दा आने गुंकटनी कठोर जंजीरों मा जकडीने अपंग जेवी बनावी दिदीचे। एटला बदा बंदनो एना परलाद्वामा आव्या। पड़दो राखीने न थी रहिए उपड़तों। तेवों बिजाओनों चेहरों जोई सकेच। पने पोतानों चेहरों देखाली सकेच। जारे पनी इछा धाये त्यारे गम्मेतेनी आगड पोतानी तूटी फुटी वानीमा वाच्चित पन करेशकेच। परन्तु नारी नेतो ए अधिकार्थी पन मंचीत राखवा मावीच। आ अमा नविय बंधनननु परिणाम खूब खराब आविऊँच। नारी सारी रिक्स्वास्थेन द्रष्टिये खूब जपाचल रहिगईच। भारतमा नारनी सर्खामनीमा नारीनों मृत्युदर घणो वदाब आविच। मानसिक द्रष्टिये ते आत्महिंतानी ग्रंथिदी पीडाई रहिच। ते गाबरी थेने आम्थि तेम छुपाती लपाती रहेच। अन्याए अत्याचार अने अपमान डगलेने पगले सहन करी करीने तेने पोतानी बदीज मौलीक विशेख्षताव गुमावी दिदीच। रिम्बूर लिम्बूनो रस निचोविलेने एने कत्रा पोटलीमा नाखी दिदू होय एवी दसा आजे स्त्रियोनीच। वस्तुतह पूरुशन इस्त्री समानीचे एक जरतना बेपईडाज एमा कोई नानू नथी के कोई मोटू नथी। ज्या सुधी घर अने समाजमा आवी भावना विक्षित अने परिपकव नई बने त्या सुधी नारी कचडाएली जरे बधा लोकोंने आतत्थे सारी रिते समझावू जुए। के नार ने नारीना सगन सहयोगन पवित्र प्रुष्ट भूमीना आधारे विकास करवामा आवे तो एना थी कोईने कसुझ नुक्सान नथी थवान। एना बदले उल्टो लाभज लाभचे। नारी कोई विजडी के आग नथी जेने अडगताँच कोई अनर थई जाए। एने अलग राखवानी कोई जरूरज नथी। मोटा थयाचे ते नारीने लांचित करीने मानव जातीनी भत्सर ना न करे। आपने जीब पुत्रीने गम्मे तेम न बोले। बहनोंने लांचित न करे। माताओने लांचित न करे। जोओ जुए। नारी नरकनी खानचे एक कुकलपनानो अध्यात्मना कोईपन आदर्शिया सिद्धान्त साथे मेड बेशतो न थी। जो एवुँ होत तो आपना इस्टदेव भगवान राम, कृष्ण, सीव वगेरे नारीने पोतानी पासे आवाज न देत। रुष्योंना आश्रमों मा तेमनी पत्नियों न रहे सरस्वती, काली, लक्ष्मी वगेरे देवियोंनू मुख जोतांच आप लागी जाथ। एतले स्त्री सबंदी नकामी डिंग ना किये तो वधारे सारूँ छे। प्रग्या, भक्ती, साधना, मुक्ती, सिद्धी आब अज श्त्रीलिंग छे। जो नारी नरक निखान होए तो स्त्रीलिंग नी सब्दों नी साथे जोडायली वी भूत्यों अपन बहिस्कार करवो जुए। एतला अध्यात्मवादने नामे आवा खोटा ब्रह्मन क्यारे न फेलावो जुए। न फेलावा देवो जुए। नाय अउचित्य और स्वतंत्रतानु समर्शन करनारा, मानविया आदर्शनने माननेता आपनार, उद्धात और मनस्वी लोकों ये वो प्रहत्न करवो जु अने विश्वास्षिर निये मानुई जुए। ने सिक्षण मेडवानों अनुभवदारवानों, समाजननों सोरुप समझवानों और लोकपल्यानना जनकल्यानने कारियों मा भागलेवानों अउशर आपो जुए। येम करवाथिज मानव जातिनी अड़्धी सक्तिने मू राष्ट्रिय सेवाव माटे इतिया साक्षीच। एनाधी खबर पड़ेचे केस्त्री पुरुष करता कोईपण ख्षेत्रमा पात्वर्ण नती रही। अन्सुया, गार्गी, मैत्रे, सत्रूपा, अहल्या, मदाल्सा, वगेरे धार्मिक। तथा सिता, द्रवपदी, दम्य वगेरे पवराणिकने पदमावती, विर्बाडा, लक्ष्मिबाई, नवेदिता, कस्तूर्बा, वगेरे राष्ट्रिय तथा सामाजिक शेत्रनी प्रकाश मान तारिकावोच। वेज तथा इतियास ना पुष्टकोनों अभ्यास करवाथी खबर पड़ेचे के प्रारंब विक समय मा जे वक्ते साधनानी उनप हती पने पुरूष्टने मोटे भागे जंगल मा खोराक सोधिलावा जवो पड़तो हतु तथा आत्मरक्षन ना कार्यों पाछड पड़ अगेरे ध्यान आपू पड़तो हतु ते वक्ते व्यवस्था ज्ञानवी ज्ञान तथा सभ्य दान, स्ने, स्रद्धा, धिरज औने सहिष्णता पूरुण जीवन जीवती रहीच। नारीने प्रुथ्विपर्नी स्वर्गीय जोतीनी साकार प्रतिमा मानवा मावेच। एनी वानी जीवन माते अम्रुतनु जर्णूच। एनी आखोमा करुणा, शरडता औने आनंदना दर्शन थायेच। एनामा आखा जगतनी निराशाने कटूता दूर करवानिक समताच। नारी संतक्त रदय माटे। शितड छायडानी तथा स्ने अने सवजन्यानी साकार मूर्तीच। नारी पुरुष्णी पूरक सकतीच। ते मनुष्यनी सवती मोटामा मोटी सकतीच। त्यारे स्त्रीनु जीवन एक समेदना पूर्णस। एमा आजवाडू पाथरी देच। पूरुष्णा सुष्क जीवनने ते हरियाडू बनावी देच। पोतानी उद्गम सकतीनु गवरव घटाडवो एवोच थायेच। महा भारतमा कैवामा आवियुँचे। के स्त्री पुरुष्णी अर्दांगी नीच। एनो सवती मोटो मित्रच। ते धार्म आर्थ अने कामनु मूरुडुचे। जे एनु अपमान करेचे तेने काड नस्ट करी नाखेच। जीवन संगीनी नर उपमा स्त्री जे पुरुष्णी उचे लई जायेच। स्त्री ना कोईपन स्वरुपनु गवरव घटाडवामा एने कचडायली स्थितीमा राख्वाथी पुरुष्णी नुक्सान जे नुक्सान सहन करूँ पडेच। नारी ना विकास माज एनु हित रहेलूँचे। आथी समयनी माग छे। केस्त्री ने विश्वासु मित्र अने सनमानने योग्य मित्रनु स्थाना पूजुए। एने सगन सहयोगी बनावा माज लाब ज लाब छे। उदार ताना बिजवाववा थी। नारी आपनी अपेक्सा करता पन वधारे लाब आपे छे। एम मानु जुए। आ निती ज श्त्रहे कर्च। लाखो वर्षो सुधी। आ निती ना मारगे चाली नेज बारते खुब घणो मेड़ियों हतु। जयां स्त्री पूरु स्वचे आ सहयोगनो विकास थाये छे। त्याएना उजडा परिण्यामो पर जोवा मले छे। मित्रो आ प्रखर स्वातंत्र सेनानी। युग रुषी पंडित स्री रामशर्मा आचारे जिनू प्रग्या पुराणनू नारी महात्य में छे। नारी ने जेतली आगणे उधार्शूं। एकलोज आपणे लाभु मारे इशूं। आ संदेश आप सवनी पासे रुषी चिन्तन चे नला माध्यम थी। विना मुल्ले पहुंचो छे। आपनी पन ये मैनत बने छे। कि आपने पना दैवी विचारों ने आपना पूर्तो मर्यादित नराखी। एने जन जन सुधी। पहुचारों जुए मित्र सर्कल ग्रूप मित्र सर्कल मा नहीं स्वजनों मा शेक्षित प्रसिक्षित लोगों मा आने आप फोरोड करी दैविस संस्कृती रूशी संस्कृती सत्युगी संस्कृती लावामा सहभागी बनुए एज अपक्सास जै सरक्रस्टन जै गुरुदे जै